Guys, किसी भी language को teach करने के लिए, teachers different approaches अपनाते हैं, approaches का मतलब होता है, हम किस तरह का method अपना रहे है language पढ़ाने के लिए, या बच्चों को language सिखाने के लिए, तो as a second language, हम अगर English सिखाते हैं, या कोई भी language सिखाते हैं, तो बहुत सारे methods अपनाये जाते हैं, उन्हीं में से एक traditional method है, grammar translation method, बहुत ही पुराना method है, 17th या 18th century से मैं कहूँ, तो गलत नहीं होगा, उस time से, आज तक ये method चलता हा रहा है, बहुत सबसे पुराना method है, इस method में क्या होता है, कि teacher जो है, बच्चों को हर एक word, हर एक sentence को, उसकी mother language में translate करके देता है, बच्चा उसको copy कर लेता है अपनी copy के अंदर लिख लेता है, इसी तरीके से उसको grammar सिखाए जाती है, और उसके बाद translation के तुरू उसको language सिखाए जाती है, तो पुराने time में जैसे Greek language हो गई, या Latin language हो गई, या Sanskrit language हो गई, इस तरह की classical languages पढ़ाने के लिए, ये grammar translation method का use किया जाता था, और जो कि आज अब grammar translation method के कुछ benefits की बात कर लेते हैं, तो सबसे बड़ा benefit है कि time बहुत save करता है, बच्चे बहुत जल्दी सीख जाते हैं mother tongue की help से, then students की previous knowledge को teachers उनकी mother tongue की help से बहुत जल्दी समझ लेते हैं, और बच्चों के level पे आकर के teacher उनको second language सिखाता है, इसने वो और जल्दी काम कर और उनको समझ में भी आ जाता है, तीसरा benefit इसका यह है कि students target language को बहुत easily सीख पाते हैं क्योंकि हम bilingual method का use कर रहे है, bilingual method means two languages, एक तो उनकी mother tongue, मात्रिभाशा और दूसरी language जो target language है, target language का मतलब जो भाशा हम उनको सिखा रहे हैं, वो target language होती है, तो दो languages की help से बच्चे easily और हम पेशा के लिए उनके दिमाग में चीज़े रह जाती है, और हो सीख लेते हैं, और एक फायदा यह है कि बच्चे वोकैबलरी बहुत जादा इंक्रीज कर सकते हैं इस method के help से, फिर आता है इसका सबसे बड़ा benefit कि यह large classes के अंदर बहुत अच्छी तरह से applicable होता है, students blackboard से द educated vocabulary सीख पाते हैं, दूसरी बात उनका listening और speaking पे कोई ध्यान नहीं जाता, listening or speaking skills developed नहीं हो पाती है, वो सिर्फ reading और writing में रह जाते हैं, और उपर से अच्छी तरह से पुरी language उनके पकर में नहीं आपाती है, क्योंकि वो translate कर दे ही रह जाते हैं, और इसका सबसे बड़ा drawback य बच्छों को बहुत ज्यादा grammar के rules याद करने पड़ते हैं, और correct grammatical structure में sentence को बनाना पड़ता है, translate करना पड़ता है, इसकी वज़े से उनका interest खतम हो जाता है language सीखने में, and this is what we call grammar translation method.